तो फाइनली नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आदित्य आनंद, स्वागत करता हूं आप सभी का Designing Mantra में। एक और नई वीडियोस में आप सभी के लिए लेकर आ चुका हूं, जिसके अंदर आज हम बात करने वाले चार अलग अलग बेहतरीन AWS courses के बारे में, जिसके अंदर आपको डिफरेंट डिफरेंट स्किल्स यहाँ पर सिखाई जाएगी, जो कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से यहाँ पर रिलेटेड होने वाली है, क्लाउड से रिलेटेड होने वाली है। और सबसे अच्छी बात है, यहाँ पर आपको कोर्सेज को कंप्लीट करने के बाद एक वैल्यूएबल सर्टिफिकेट दी जाएगी, जो कि कुछ इस टाइप की यहाँ पर दिखने वाली। जितने भी कोर्सेज को आप लोग कंप्लीट करेंगे आपको अलग अलग सर्टिफिकेशन यहाँ पर प्रोवाइड किया जाएगा, जिसे आप लोग यहाँ पर अपने रेज्यूमे में ऐड कर सकते हैं। स्किल्स के अंदर आप लोग इन सारे स्किल्स को भी ऐड कर सकते हैं, जिसे आप लोग इस कोर्सेज के अंदर सीखिएगा। हालांकि इस वेबसाइट में एक बग भी है कि कोर्सेज को अगर आप कम टाइम में भी कंप्लीट करना चाहें तो वो कोर्सेज कंप्लीट हो जाएगी। उस बग के बारे में भी मैं आपको बताऊंगा और आपको सर्टिफिकेशन भी मिल जाएगी। लेकिन मेरी सजेशन यहाँ पर आप सभी को यही रहेगी कि कोर्सेज को कंप्लीट करने के बाद ही आप लोग सर्टिफिकेशन को डाउनलोड कीजिएगा। और एक और बात कि पहले भी मैंने कई सारे वीडियोज़ बनाई है AWS के ऊपर, लेकिन प्रॉब्लम यहाँ पर आती है कैसे आपको साइन इन करना है, कैसे आपको साइन अप करना होता है, थोड़ा सा टिपिकल होता है। तो उस पूरे साइन अप प्रोसेस के बारे में भी आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो फाइनली हम लोग यहाँ पर AWS training and certification program पर पहुंच चुके हैं, जिसके अंदर आपको ढेर सारे कोर्सेज प्रोवाइड की जाती है, जिनमें से मैंने यहाँ पर आप सभी के लिए चार अलग अलग कोर्सेज को ढूंढ कर निकाला है, जिसमें कि generative AI learning plan for developers होने वाला है। हालांकि इसे स्टूडेंट भी कर सकता है, अगर आप स्टूडेंट है तो भी आप लोग यहाँ पर इनरोल कर सकते हैं। ड्यूरेशन इलेवन आवर की यहाँ पर कंप्लीट होने वाली है। इसी के साथ low code machine learning on AWS होने वाली है, जिसकी ड्यूरेशन यहाँ पर फोर आवर की होने वाली है। फाइव स्टार की यहाँ पर इसकी रेटिंग है। कोर्सेज बहुत ही वैल्यूएबल होने वाली है। Generative AI learning plan for decision makers होने वाली, इस कोर्सेज को मैंने कंप्लीट कर लिया, वो भी मैं आपको आगे दिखाऊंगा, जो थ्री आवर्स की यहाँ पर होने वाली है। और हमारा लास्ट कोर्स यहाँ पर होने वाला है Amazon Transcribe Getting Started, जो कि यहाँ पर वन आवर थर्टी मिनट्स की होने वाली है। तो कोर्सेज में कैसे इनरोल करना है वो मैं आपको लास्ट में बताता हूँ। सबसे पहले मैं आपको दिखाना चाहूँगा कोर्सेज के अंदर आपको क्या सारी चीज़ें प्रोवाइड की जा रही है। सो बेसिकली यहाँ पर आपको सबसे पहले तीन कोर्सेज, एक कोर्सेज के अंदर तीन चार कोर्सेज आपको प्रोवाइड किए जाते हैं, किसी में ज़्यादा कोर्सेज प्रोवाइड आपको किए जाएंगे। जिसके बाद यहाँ पर जैसे जैसे आप कोर्सेज को कंप्लीट करते जाएंगे आपकी यहाँ पर प्रोग्रेस आती जाएगी। आप देखेंगे सिक्सटी सेवन परसेंट मेरी कंप्लीट है। तो तीन कोर्सेज है तो मैंने दो कोर्सेज यहाँ पर कंप्लीट कर लिए। जैसे ही आप कोर्सेज को यहाँ पर कंप्लीट करेंगे आपको वहीं पर तुरंत डाउनलोड your certificate का ऑप्शन यहाँ पर अवेलेबल मिल जाएगा, जिसके बाद आप लोग तुरंत ही उस सर्टिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। अब बात कैसे बात करना है यहाँ पर आकर सर्टिफिकेशन आपको मिलेगी कैसे, तो और कोर्सेज को कंप्लीट कैसे करना है, तो जिसके लिए कंप्लीट प्रोसेस के बारे में बात करने वाले यहाँ पर आप देख सकते हैं किसी भी कोर्सेज के लिए अगर आप इनरोल कीजिएगा प्रोसेस बिल्कुल सेम होने वाला है। तो किसी एक कोर्सेज में मैं आपको इनरोल करके प्रोसेस के बारे में बताऊंगा। तो फाइनली दिए गए लिंक के थ्रू जो मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर रखा है और सेम चीज मैंने आपको अपने टेलीग्राम चैनल पर भी भेज रखा है, तो मेक श्योर आप लोग मेरे टेलीग्राम को भी जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा।
जहाँ पर आपको लिंक मिल जाएगी और यहाँ पर जैसे आप इस लिंक पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर sign in to AWS skill builder का आपको ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे थोड़े टाइम के बाद यहाँ पर एक न्यू पेज ओपन होकर आएगा जिसमें बहुत सारा अलग अलग मेथड यहाँ पर होने वाला है। तो सबसे अच्छा मेथड यहाँ पर अगर आप इंडिविजुअल है, स्टूडेंट है, इस कोर्सेज को कंप्लीट करके सर्टिफिकेशन को सिर्फ लेना चाह रहे हैं तो आपको पहले ऑप्शन पे यहाँ पर क्लिक करना है AWS बिल्डर आईडी में जाकर के, जहाँ पर क्रिएट और साइन इन का आपको यहाँ पर बटन दिख जाएगा, यहाँ पर आपको क्लिक कर लेना है। बिल्कुल सिंपल है, पहले वाले ऑप्शन में जाकर के आपको क्रिएट और साइन इन पे जाकर के क्लिक करना है। एज अ रिजल्ट यहाँ पर कुछ देर बाद प्रोसेस होने के बाद एक और न्यू पेज खुलेगा, जिसके बाद आपको आगे की प्रोसेस यहाँ पर करनी होगी। आगे की प्रोसेस क्या होने वाली है, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको अपनी ईमेल आईडी डालनी होगी। AWS builder ID is new personal profile for builders. यहाँ पर आप देखेंगे कि आपको सारे फ्री कंटेंट यहाँ पर प्रोवाइड किए जाएंगे। तो यहाँ पर हम लोग अपने ईमेल आईडी को डालते हैं, उसके बाद आगे और भी प्रोसेस होने वाली है जिसके बारे में आगे बात करेंगे। तो फाइनली यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने अपनी ईमेल आईडी डाली जो कि डमी ईमेल आईडी है। मैं आपको यहाँ पर दिखाने के लिए, समझाने के लिए डमी ईमेल आईडी को यूज़ कर रहा हूँ। उसके बाद आपको आपकी नाम डालनी होगी, जो भी आपकी नाम होगी सही नाम डालिएगा क्योंकि यही नाम आपको सर्टिफिकेशन में भी आएगा। तो यहाँ पर जो भी आपका नाम है वो नाम आप डाल सकते हैं, जैसे कि मैं यहाँ पर अभिषेक कुमार डालता हूँ। उसके बाद आपको नेक्स्ट का बटन मिल जाएगा, सिंपली आपको इस बटन पर जाकर के क्लिक करना है। तो फाइनली एक वेरिफिकेशन कोड आपको भेजा जाएगा जो कि आपके ईमेल आईडी पर भेजा जाएगा। तो उस वेरिफिकेशन कोड को आप लोग यहाँ पर डाल दीजिएगा। उसके बाद आप लोग वेरीफाई के इस बटन पे क्लिक कीजिएगा। तो फाइनली तुरंत ही आपको वेरिफिकेशन कोड भेज दिया जाएगा आपके जीमेल पर। वहाँ जो भी आपको कोड प्रोवाइड किया जाएगा उस कोड को आप लोग यहाँ डाल सकते हो। उसके बाद आपको अपनी प्रोफाइल को बिल्ड करना होगा। तो यहाँ पर आप लोग कुछ स्ट्रॉन्ग पासवर्ड को रखिएगा, फिर आपको कंफर्म पासवर्ड करना होगा। उसके बाद क्रिएट AWS बिल्डर आईडी में जाकर के आप लोगों को क्लिक करना है। तो फाइनली कुछ इस तरीके से पासवर्ड को डालने के बाद आप लोग यहाँ पर क्रिएट AWS बिल्डर आईडी पे क्लिक कीजिएगा। जिसके बाद अगर आपको पासवर्ड को सेव करना है तो यहाँ पर सेव के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा, आपका पासवर्ड और ईमेल यहाँ पर सेव हो जाएगा। उसके बाद सिंपली बस आपको वेट करना होगा, सेम लिंक जो मैंने आपको प्रोवाइड की थी उस लिंक के थ्रू आपका पेज यहाँ पर आ जाएगा। लेकिन उससे पहले कुछ टर्म्स एंड कंडीशन दिए जाएंगे जिसे आपको एक्सेप्ट करना होगा। तो यहाँ पर इस तरीके से हम लोग एक्सेप्ट करके आगे बढ़ते जाएंगे। तो फाइनली अभी पूरी प्रोसेस यहाँ पर खत्म नहीं हुई है, आगे भी एक प्रोसेस होने वाली है। लेकिन यहाँ पर आप लोगों से मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग इस कोर्सेज को मोबाइल फ़ोन पर मत कीजिएगा। अगर मोबाइल पर आप लोगों को करना है तो आप लोगों को सिंपली डेस्कटॉप साइट को ऑन करना होगा, फिर जाकर के आप लोग इस कोर्स को कर सकते हैं। लेकिन सजेशन ये रहेगी कि इस कोर्सेज को आपको आपके लैपटॉप या फिर पीसी जो भी आपके पास है उसमें आप लोग इस कोर्सेज को कर सकते हैं। तो कोर्सेज बहुत ही स्मूथली चलने वाली है। तो चलिए अब आगे के प्रोसेस के बारे में बात करते हैं। यहाँ पर आपका फर्स्ट नेम लास्ट नेम होने वाला है। एडिशनल फील्ड में आपको यहाँ पर सारी चीज़ों को सही तरीके से फिल करना होगा। कंट्री रीजन रिक्वायर्ड होने वाली है। यहाँ पर जॉब टाइटल मांगा जा रहा है, तो जॉब टाइटल में अगर आप स्टूडेंट है तो स्टूडेंट भी डाल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आप डेवलपर है तो डेवलपर भी डाल सकते हो। तो यहाँ पर आप लोग सिंपली डेवलपर लिख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। तो इस तरीके से हम लोग डेवलपर लिख देंगे जॉब टाइटल में। कंपनी नेम में आप लोग अपने कॉलेज का नाम डाल दीजिएगा। सिंपली कंपनी का ईमेल एड्रेस यहाँ पर मैंडेटरी नहीं है तो इसे आप लोग यहाँ पर ऐसे ही छोड़ सकते हैं।
उसके बाद यहाँ पर आपकी गोल क्या है, यहाँ पर कुछ भी एक चीज़ आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। आपकी लेबल यहाँ पर क्या होने वाली है, बेसिक कॉन्सेप्ट आप सीखना चाहते हैं, यहाँ पर इसे आपको क्लिक करना है। रोल की अगर बात करेंगे तो यहाँ पर कोई भी रोल आप लोग सेलेक्ट कर सकते हैं। इंडस्ट्री की यहाँ पर बात आएगी तो किस इंडस्ट्री में, तो आप लोग एजुकेशन को यहाँ पर चूज़ कर लीजिएगा। एजुकेशन का आपको ऑप्शन यहाँ पर दिख जाएगा। नीचे जाने के बाद आपको यहाँ पर यस I would like जो भी यहाँ पर टर्म्स एंड कंडीशन होगी उस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद कंटिन्यू के बटन पे क्लिक करना है। तो फाइनली यहाँ पर आप देख सकते हैं सारी इन्फॉर्मेशन मैंने फिल कर रखा है। यहाँ पर कंपनी ईमेल एड्रेस में आप लोग वही ईमेल को भी डाल सकते हैं या फिर इसे ऐसे भी छोड़ सकते हैं, स्किप भी कर सकते हैं। आप देख सकते हैं मैं यहाँ पर स्किप कर रहा हूँ। फिर आपको कंटिन्यू का यहाँ पर बटन दिख जाएगा जिस पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे आप कंटिन्यू का यहाँ पर बटन पे क्लिक करेंगे, जो फील्ड यहाँ पर रिक्वायर्ड होगी मैंडेटरी फील्ड को आपको चूज करना होगा। जैसे कि कंट्री रीजन यहाँ पर क्या होने वाली है, तो मेरी यहाँ पर इंडिया होने वाली है, तो यहाँ पर हम लोग सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद फिर से कंटिन्यू के बटन पे जाकर के क्लिक करेंगे। सो फाइनली आप देखेंगे यहाँ पर प्रोग्रेस बार आपका रन हो रहा है और यहाँ पर आप देखेंगे आपको अपडेट का ऑप्शन आ जाएगा, तो इसमें आप लोग रिमाइंड मी लेटर कर सकते हैं। उसके बाद कुछ इस टाइप से यहाँ पर स्टार्ट हो जाएगा। जो भी आप कोर्सेज के लिए यहाँ पर अप्लाई करना चाहेंगे वो सारे कोर्सेज आपको यहाँ पर दिख जाएंगे। तो फाइनली एक बार रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करने के बाद सेम कोर्सेज के लिंक में आप सभी को जाना है। आपका डैशबोर्ड यहाँ पर ओपन रहना चाहिए आपका लैपटॉप में सेम ईमेल आईडी से। उसके बाद आप देखेंगे जिस भी कोर्सेज के लिंक में आप क्लिक करेंगे आपका यहाँ पर कोर्स ओपन हो जाएगा। तो पहला यहाँ पर Low-Code Machine Learning on AWS होने वाला है जो कि फोर आवर की होने वाली है। सिंपली आपको यहाँ पर फ्री इनरोल का ऑप्शन दिख जाएगा, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। जैसे हम लोग यहाँ पर क्लिक करेंगे यहाँ पर थोड़ी देर का टाइम लेगा। उसके बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन दे देगा कि यहाँ पर आपको व्यू माई कोर्सेज, आपके कोर्सेज को व्यू करना है या फिर स्टार्ट लर्निंग नाउ करना है। तो आप लोग यहाँ पर स्टार्ट लर्निंग नाउ पे जाकर के क्लिक कर सकते हैं, जिसमें एज अ रिजल्ट यहाँ पर आपकी कंटेंट आ जाएगी। मॉड्यूल बाय मॉड्यूल यहाँ पर सारे कोर्सेज आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। स्टार्ट लर्निंग नाउ का आपको फिर से ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। तो फाइनली यहाँ पर फिर से स्टार्ट कोर्स का ऑप्शन दिख जाएगा आपको, यहाँ पर आपको दोबारा से क्लिक करना होगा। उसके बाद आपके कोर्सेज यहाँ पर आ चुके हैं। कोर्सेज की मॉड्यूल बहुत ईजी होने वाली है। सिंपली बस आप देखेंगे यहाँ पर आपका एक प्रोग्रेस लगा हुआ है जो आपका यहाँ पर कंप्लीट होते जाएगा और आपको नीचे यहाँ पर लेसन टू दिख रहा होगा, यहाँ पर आपको क्लिक करना है, जिसके बाद आप दूसरे लेसन में यहाँ पर पहुंच जाएंगे। तो इसे पढ़कर आपको आगे बढ़ते जाना है। अच्छी इन्फॉर्मेशन अच्छे तरीके से प्रेजेंटेशन तरीके से आपको यहाँ पर दी गई, जिससे आप लोग कुछ नए स्किल्स को भी सीख सकते हैं। हालांकि एक बग भी इस साइट में कि यहाँ पर कोई टाइम लिमिटेशन नहीं लगा हुआ है, आप लोग सिंपली ऐसे स्क्रॉल करते जाएंगे और उसके बाद आप लोग लेफ्ट साइड में देख सकते हैं यहाँ पर मेरा प्रोग्रेस भी कंप्लीट होता जाएगा। आपको मैं दिखा दूं यहाँ पर मेरे प्रोग्रेस के बारे में, आप देखेंगे मेरे यहाँ पर प्रोग्रेस कंप्लीट होता जा रहा है। जैसे मैं यहाँ पर लेसन फोर में जाऊंगा, जो माई लाइफ साइकिल यहाँ पर होने वाला है, आप देखेंगे वो भी हमारे यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। तो कुछ इस टाइप से भी कोर्सेज को आप लोग कंप्लीट कर सकते हैं, लेकिन सजेशन रहेगी कि कोर्सेज को एक बार पढ़ लीजिएगा। हालांकि इसकी नॉलेज अगर आपको पहले से तो आप लोग डायरेक्ट सर्टिफिकेशन को भी यहाँ पर ले सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से यहाँ पर सारे कोर्सेज सारे चीज़ों को कंप्लीट करने के बाद आपको सर्टिफिकेट मिलेगी।
तो फाइनली यहाँ पर लास्ट में आप देखेंगे आपको कुछ एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चंस भी दिए जाएंगे, जिसमें कि आपको यहाँ पर टिक करना है और यहाँ पर सबमिट करके आगे बढ़ते जाना है। आप देखेंगे हमारा आंसर यहाँ पर सही है पहला वाला का, जिसमें कि रेनफोर्समेंट लर्निंग होने वाली है। उसी तरह आपको आगे बढ़ते जाना है और यहाँ पर जो भी दिए जाएंगे उसमें आपको क्लिक करके आगे सबमिट करते जाना है। आप लोग चाहें तो इसे रीटेक भी कर सकते हैं अगर आपका यहाँ पर आंसर गलत हो गया, क्या सही आंसर है उसके बारे में भी आपको यहाँ पर बताया जाएगा। जैसे कि इसमें आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने गलत आंसर को टिक कर दिया था, यहाँ पर सही आंसर एफ वन स्कोर होने वाला है। तो हम लोग ट्राई अगेन पे क्लिक करेंगे और फिर उसको जाके सेलेक्ट कर लेंगे, फिर सबमिट के बटन पे क्लिक कर देंगे। तो कुछ इस टाइप से यहाँ पर हमारा क्विजेज वाले पार्ट भी कंप्लीट हो चुकी है। लास्ट में कंक्लूजन होने वाला है, जो यहाँ पर हमारा कंक्लूजन का पार्ट होने वाला है वो भी यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। उसके बाद आपको एग्जिट कोर्स के इस बटन पे जाकर के क्लिक करना है। तो फाइनली यहाँ पर एक मॉड्यूल मेरा कंप्लीट हो चुका है। इसी तरीके से आपको यहाँ पर जितने भी मॉड्यूल दिए गए, यहाँ पर चार मॉड्यूल दिए गए, चारों मॉड्यूल को कंप्लीट करना है। फिर आपको लास्ट में कोर्स फीडबैक देना होगा, जिसमें कि आपसे कुछ क्वेश्चन पूछे जाएंगे, रेटिंग करवाए जाएंगे। सिंपली बस आपको वो करना होगा। उसके बाद यहीं पे आपको डाउनलोड सर्टिफिकेट का ऑप्शन मिल जाएगा, जैसे कि मुझे यहाँ पर इस कोर्सेज में दी गई थी। मैं आपको यहाँ पर दिखाना चाहूँगा, डाउनलोड योर सर्टिफिकेट का ऑप्शन आपको यहाँ पर मिल जाएगा। तो यहाँ पर जितने भी कोर्सेज है सब में आपको सर्टिफिकेट मिलेगी, इंडिविजुअल सर्टिफिकेशन रहने वाली, जिसे आप लोग यहाँ पर डाउनलोड कर सकते हैं। और यहाँ पर कुछ इस तरीके से इसे आप लोग आगे भी यूज़ कर सकते हैं। सारे कोर्सेज में आपको सर्टिफिकेट यहाँ पर मिल जाएगी। आपका नाम रहने वाला है, कोर्सेज का नाम रहने वाला है, कोर्स, कोर्स को कब आपने कंप्लीट किया उसके बारे में इस सर्टिफिकेशन में इंफॉर्मेशन दी जाएगी। लेकिन ये सर्टिफिकेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट मुझे नहीं लगी, क्योंकि यहाँ पर कोई आईडी वगैरह मेंशन नहीं की गई। लेकिन एज ए स्किल्स आप लोग इसे अपने रेज्यूमे में ऐड कर सकते हैं, जिससे कि ये पता लगेगा कि आपने अपने एक्स्ट्रा टाइम में AWS के कोर्सेज को यहाँ पर कंप्लीट किया, जिससे आपको कुछ ना कुछ बेनिफिट वहाँ पर जरूर मिलने वाली है। सो फाइनली उम्मीद करूंगा आज के वीडियोस आप सभी को इन्फॉर्मेटिव लगी। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो प्लीज़ एक लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में।